नमस्कार मित्रों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही छोटे से टॉपिक त्रिविध आयतन। ये वर्णन कहाँ आया है तो हम लोग देख रहे हैं ग्यारहवें चैप्टर चरक सूत्र के ग्यारहवें चैप्टर अर्थात तीसरा श्रेणी अध्याय के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे त्रिविध आयतन। तो यहाँ पर आयतन का क्या मीनिंग है, क्योंकि यहाँ पर शब्दों का ही खेल है। आयतन का मतलब होता है कारण। आयतन किसका पर्याय है? कारण का। तो इसको हम लोग दूसरे भाषा में बात करते हैं तो त्रिविध मतलब तीन कारण। किसके? रोगों के तीन कारण। रोग होने के तीन कारण कौन कौन से होते हैं? तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि रोग, रोगों के तीन आयतन ब्रैकेट में कारण। तो हम लोग आज इसके बारे में पढ़ेंगे कि रोग होने के तीन कारण या आयतन कौन कौन से होते हैं। तो आचार्य चरक ने बहुत ही क्लियर कट इसको लिखा है, आइए देखते हैं। तो यहाँ देख रहे होंगे आचार्य चरक ने बहुत सुंदर तरीके से लिखा हुआ है त्रिण आयतनानी। कौन कितने आयतन होते हैं? आयतन तीन होते हैं और आपका रोगों का कारण तीन होते हैं। अर्थानाम कर्मणः कालस्य च अतियोग अयोग मिथ्या योगा, अर्थात कि जो भी इन अर्थ के अर्थात इंद्रियों के जो विषय होते हैं उनके और कर्म के और काल के, इन सभी के अतियोग अयोग मिथ्यायोग की वजह से तीन ये रोग होते हैं। तो आइए इसको एक्सप्लोर करते हैं थोड़ा सा और इसको डिटेल में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि अगर हम बात करें अर्थ, अर्थ, अर्थ का मतलब क्या होता है? विषय, इंद्रियों का विषय। तो अर्थ का मतलब क्या होता है? विषय। तो इन इंद्रियों के विषय का अगर देखा जाए अतियोग हो जाएगा या अतियोग के बाद अयोग हो जाएगा, इसको हम लोग समझाएंगे भी। और तीसरा है मिथ्या योग, मिथ्या योग। तो एक एक करके हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा शार्ट में। तो देखते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखेंगे जो अर्थ होता है विषय, विषय मतलब इंद्रियों का विषय। तो जो ज्ञानेंद्रियां होती है उनके जो विषय होते हैं उनका अतियोग अयोग मिथ्यायोग, इस यहाँ पर डिटेल हम लोग बात करेंगे कि क्या है अतियोग, क्या है अयोग, क्या है मिथ्यायोग। तो यहाँ देखेंगे कि हम लोग सबसे पहले देखते हैं घ्राण, शब्द इंद्री। हम लोग क्या देखते हैं? श्रवण इंद्री, अर्थात जिसको हम लोग कान भी कहते हैं। श्रवण इंद्री का जो विषय होता है वो क्या होता है? शब्द होता है। जो विषय क्या है इसका? शब्द है। अब बात करते हैं कि किस तरह से अतियोग अयोग मिथ्यायोग होता है शब्द का। तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर हम लोग जो सामान्य ध्वनि होती है, जो सामान्य हम लोग ऑडिबल साउंड होता है, कितने हर्ट्ज का सुन पाते हैं, किस रेंज का जो सुन पाते हैं, तो वो अगर देखा जाए 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हजार, बीस हजार हर्ट्ज की जो फ्रिक्वेंसी होती है, फ्रिक्वेंसी होती है, ये लेवल होता है कि यहाँ पर ये नॉर्मल ऑडिबल साउंड होता है। इसको क्या बोलते हैं? Audible sound, audible sound.
रेंज, ठीक है ना। ये रेंज होता है कि आप 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज को शब्दों को आप इजीली सुन सकते हैं, उससे किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अतियोग होने का मतलब ये है कि 20,000 से अधिक साउंड अगर आप, अगर फ्रिक्वेंसी की साउंड आप सुन रहे हैं तो मोर देन 20,000 हर्ट्ज, ठीक है ना। तो अगर 20,000 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी से ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, श्रवणेंद्रिय का साउंड से अत, ये अतियोग हो गया। अयोग का मतलब क्या है कि less than, less than twenty hertz, less than twenty hertz, अर्थात 20 हर्ट्ज से भी कम आएगा तो भी सुनाई नहीं देगा, तो इसको बोलेंगे अयोग। और तीसरा है मिथ्या योग। तो मिथ्या योग का मतलब कि कभी मतलब कभी भी, कभी ये साउंड कभी ये साउंड, मतलब कभी अतियोग हो कभी अयोग हो, मतलब एक अनलिमिटेड तरह की चीज़ें हो। तो हम लोग इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं कि अतियोग को हम लोगों ने क्या, यहाँ तो साउंड से बता दिया, अब ये साउंड किस रूप में आएगा, तो यहाँ पर देखेंगे कि अत्यंत ऊंचे शब्द, बहुत ही जैसे पटाखे के शब्द सुनना और बादल का गर्जना और नगाड़े का जो शब्द होता है, जोर से रोने की ध्वनि, ये कान मतलब ये जो कान में सुनाई देते हैं ये शब्दों का अतियोग है। तो मतलब बहुत तेजी से ध्वनि आना, इसका मतलब 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा हो रहा है। अगर बात करें दूसरा अयोग की, तो अयोग का मतलब क्या है कि कानों से शब्दों का सर्वथा न सुनना। कब सुनाई नहीं देगा, जब बीस हज़ार, बीस हर्ट्ज से कम रहेगा। तो कह रहा कि कानों के शब्दों का न सुनाई देना, इसका मतलब कि 20 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से कम अगर साउंड आएगा तो सुनाई नहीं देगा। तो ये है आपके शब्दों का अयोग। और मिथ्या योग में बोल रहा है कठोर प्रियजन या प्रिय वस्तु के विनाश सूचक प्रघर्षण या तिरस्कार सूचक या भीषण भयंकर आदि शब्दों का सुनना। जैसे आपके माता-पिता हमेशा आपको प्यार करते हैं, लेकिन अचानक से उनको क्या हो जाए कि आप उम्मीद नहीं करते हो कि मम्मी पापा ऐसा मुझे बोल देंगे, तो वो क्या है, अप्रिय शब्द सुनना, ये क्या है, मिथ्या योग है। तो ये मिथ्या योग में आता है। तो कुछ इस तरह की बातें कही गई है। तो ये तो सिर्फ हम लोगों ने श्रवणेंद्रिय की बात किया, उसी तरह से हम लोग नेत्रेंद्रिय की बात करेंगे, स्पर्शेंद्रिय की बात करेंगे, तो ये आपको समझने के लिए है। अब बात करते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ अर्थ की बात हुई है। अभी कर्म काल और कर्म काल का भी उसी तरह से हो जाएगा। अर्थ के समय अर्थ की जगह पे अगर हम कर देंगे कर्म, कर्म का अतियोग अयोग मिथ्या योग, और काल का अतियोग अयोग मिथ्या योग, ये भी क्या है, ये भी एक तरह से त्रिविध आयतन होता है। ये रोगों के तीन कारण होते हैं। तो उम्मीद है इस तरह से हम लोग इस पॉइंट को अच्छे से समझ गए होंगे और कम शब्दों में हम लोगों ने अपनी वाणी को विराम देते हैं। उम्मीद है वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर चैनल पे आप नए हैं। धन्यवाद।